RSS प्रमुख mohan bhagwat का एक बड़ा बयान सामने आया है। कहा है कि जो युवा पीढ़ी है वो जब तक बुजुर्ग होगी तो अखंड भारत हकीकत बन चुका होगा। इस बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ हैं। प्रियंका जी, जो mohan bhagwat का बयान आया है उसको आप किस तरीके से देखती हैं?
देखिए, हमारे बुजुर्गों ने भी बहुत खून पसीना बहाकर हमें आज़ादी दिलवाई है। हमारे बुजुर्गों ने भी बहुत काम किया है कि आज हम एक स्वतंत्र भारत में रहते हैं और अपना, अपनी बात खुलकर कह सकते हैं, गुलाम नहीं है अंग्रेजों के। आज के भारत में जो सबसे ज्यादा जरूरत है कि मणिपुर को भारत का हिस्सा माना जाए और वैसा ही उसको व्यवहार किया जाए उसके साथ। आज के भारत में ये भी जरूरी है कि जॉबलेसनेस पर, बेरोजगारी पर चर्चा हो, और जो मैंने आपके माध्यम से भिन्न रिपोर्टों में सुना कि चीन भी घुसपैठ कर चुका है और कई गांव बसा चुका है इंडिया में, उसको आज के भारत से पहले निकाला जाए, अपना प्रेजेंट ठीक किया जाए।
एक और बयान mohan bhagwat का आया जिसमें उन्होंने कहा है कि देश में जब तक असमानता है तब तक आरक्षण रहना चाहिए और आरक्षण को लेकर लगातार बहस होती रही है। इस पर आम आदमी पार्टी क्या क्या राय रखती है?
आरक्षण इम्पोर्टेंट है निश्चित तौर पर, क्योंकि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है हमारे देश में, सबको बराबर एजुकेशन नहीं मिली, सबको बराबर फैसिलिटी नहीं मिली। बट mohan bhagwat जी ने 2015 में कहा था कि आरक्षण खत्म होना चाहिए बिहार चुनाव से पहले, और उसका शायद परिणाम उनको बिहार चुनाव के रिजल्ट्स में देखने को मिला। आज फिर से चुनाव आ रहे हैं तो शायद इसलिए इस मानसिकता में भी बदलाव आया है।
आ, सनातन को लेकर भी लगातार बहस चल रही है। उदयनिधि स्टालिन के बयान पर उद्धव ठाकरे ने नाराजगी जताई है। वो ये कह रहे हैं कि वो इस तरह के बयानों को स्वीकार नहीं करते हैं और वो उनके पिता से भी बात करेंगे। आप क्या कहेंगे इस पे, क्योंकि अब लगातार जो गठबंधन, इंडिया गठबंधन बना है उसके कई दल हैं जो कि इससे बहुत नाराज हैं, तो ऐसे में आम आदमी पार्टी इस मुद्दे पर कैसे आगे बढ़ रही है?
देखिए, अरविंद केजरीवाल जी भी कहते हैं कि किसी को भी किसी के धर्म के बारे कमेंट करने से बचना चाहिए। हम खुद सनातन धर्म प्रैक्टिस करते हैं और ये गलत है किसी भी धर्म के बारे टिप्पणी करना।
पंजाब में कल दो बड़े बयान आए, खुद वहां के मुख्यमंत्री भगवंत मान का और वहां की जो मंत्री हैं अनमोल गगन मान का। उन्होंने कहा है कि पंजाब में हम सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और भगवंत मान तो ये कह दिया कि हम कमजोर नहीं हैं, हम लड़ेंगे, जीतेंगे। एक तरफ गठबंधन हो रहा है, गठबंधन की मीटिंग हो रही है, दूसरी तरफ अलग अलग बयान, कांग्रेस के साथ अलग अलग चुनाव लड़ने की बात हो रही है पंजाब में, ये क्या हो रहा है?
टॉप लीडरशिप इस पर फैसला लेगी।
लेकिन आपको लगता है कि इससे नुकसान होगा गठबंधन को?
नहीं, गठबंधन बिल्कुल अपनी दिशा पर चल रहा है और टॉप लीडरशिप इस पर निर्णय लेगी।
तो प्रियंका कक्कड़ सीधे तौर पर यह कह रही हैं कि जो टॉप लीडरशिप है वो ये बताएगी कि पंजाब में क्या होना है, किस तरीके से होना है, लेकिन जो बयान आए हैं उसके बाद से गठबंधन पर सवाल जरूर उठ रहे हैं। कैमरामैन प्रवीण मिश्रा के साथ दीपक सिंह रावत, ABP News, दिल्ली।